विन्सिटी डिवालपर्स की एक और शांदार पेशकश जहांगीर पीर दर्गा से दो किलो मेटर पहले आबादी के बीचों बीच गाउं से लगा हुआ विंचर फीकस सिर्फ पाँच हजार रुपए नक्या आसान अकसाद पर दोस्तों आप सबने ये मिसाल तो सुनी होगी बड़े तुर्मखा बने फिरते हो लेकिन हम लोगों मेंसे ज्यादातर कोई ये नहीं मालूम कि ये मिसाल हमारे मौशरे में कैसे आए तो आज हम बात करेंगे दक्कन के शेर साओध इंडिया में आजादी की चिंगारी लगाने वाले तुर्यबाज रुस्तम खां या तुर्मखा के बारे में तुर्यबाज रुस्तम खां या तुर्मखा बेगम बजार हैदरबाद में पैदा हुए वैसे तो ये जनूब हिंदुस्तान की तारीक के हीरो हैं लेकिन मौजुदा शिनाफ्त से महरूम तो रमखाँ वो शख्स हैं जिनोंने 1857 की पहली जंग आजादी में दक्कन भारत से सबसे पहले अपनी आवाज बुलंद की इन्हों ने अपने इनकलाबी खिताब और हिकमते अमली से 5-6जार लोगों को एकटा करकर जुलाई 1857 में बिल्टिश डिजिडिंसी पे हमला किया जो अब कोटी हैदराबाद में उस्मानिया विमिन्स कालेज है तो रमखाँ का यहां हमला करने का मकसद अपने बंदी बनाए हुए साथियों को आजाद कराना था इस हमले के जुरम में तो रिबासगा को जेल में डाल दिया गया एक साल की सजा पूरा होने के बाद तो रिबासगा को काले पानी की सजा के लिए भेजना था लेकिन उससे पहले 18 जन्वरी 1869 को तो रिबासगा जेल से भाग निकले तब बरतानवी हकुमत ने उनकी खबर देने वाले को पांच हजार काई नाम रख दिया तब दोबारा तूपरान तेलंगाना के जंगलों में इनको तूपरान के तालूगदार की मदद से गिरफतार कर लिया गया और उनकी लाश को शेहर के चौराहे पर नंगा करकर लटका दिया गया ताकि आगी कोई बागी अपनी आवाज उठाने में खौफ खाए भारत के 74 वे योम जमूरिया के खास मौखे पर एडिटर्स फेडरेशन तेलेगाना के जिम्मेदारों ने सुल्दान बाजार कोटी चौराहे में वाखे मीनार तुरेबास खां मुस्लिम स्वतंतर सिनानी पर एक रंगा-रंग तकरीब का हितिमान किया मेहमाने खुसी की हैसियत से जिस्टिस भी चंदर कुमार ने शिरकत करते हुए भारत का घंडा लहराया और उसे सलामी दी बाद आजा सभी को मुकातिब करते हुए मुलक की आजादी के लड़ाई में हिस्ता लेने वाले सभी सूर्माओं के साथ-साथ खास तौर पर मुस्लिम रहनमाओं पर गहरी रोशन डाली और मुलक के मौझूदा भढ़का हुआले हालात के फंडे में ना फचने का अवाम को मश्वरा दिया इस मौके पर जीगर मेहमानों में वहाँ पर मौझूद थे हाई कोट के सीनियर एडुकेट घुलामी जजदानी जहिरुदिन अली खान मेनेजिंग एडिटर सियासत वाईयस सरदार आर्किटेक्ट एडुकेट मेसमी वगएरा वगएरा संदर फेडरेशन लक्टर समद उस्मानी ने आखर मैं सभी महमानों का शुक्रिया आदा किया अल्हाज इबराहीम बिन अब्दुल्ला मस्खती का कारनामा तेलंगाना की सबसे बड़ी डेरी हाई टेक टेकनोलोजी सेलेस भैस के खालिस दूद और चिकनाई वाले दूद के लिए सारे तेलंगाना भर में मशहूर मस्खती डेरी असली घी और दही के गलासिस के अलावा फ्लेवर मिल्क का जवाब नहीं मस्खती डेरी कोटले आली जा हैदरबाद